दोस्तों अगर चिस महिला की शादी हो गई है तो ऐसे में अगर आपका पती भी इन तीन चीजों को पहनने के लिए बोले तो आप तुरंद मना कर दें एक शादी शुदा महिला को भूल कर भी इन तीन चीज़ों को कभी नहीं पहनना चाहिए नहीं तो आप अपने पती की मुर्टियू का कारण बन सकती है आपको बता दें कि आज के इस आधनिक दौर में शादी शुदा महिला कई ऐसी चीज़ों को पहन लेती है जिसके बारे में उन्हें पता तक नहीं होता यहां तक कि शास्त्रों में भी ऐसान नहीं लिखा होता कि कुछ भी पहन लिया जाए ऐसे में उनके जीवन पर नकरातमक प्रभाव पड़ता है यहां तक कि परिवार, रिष्टे और पती की जान भी चली जाती है तो ऐसे में जानते हैं आखिर वे तीन चीजें कौन सी हैं जो महिलाओं को कभी नहीं पहनी चाहिए नहीं तो कुछ भी हो सकता है तो चलीए जानते हैं दोस्तो नंबर एक शास्तरों में इस पष्ट बताया गया है कि किसी भी शादिशुदा महिला को एक दम सफाचट सफेद रंग का वस्तर कभी नहीं पहनना चाहिए ऐसा करने से आपके मान सम्मान को ठेस पहुंच सकती है आपको बता दें कि आज कल के इस फैशन के यूग में महिला सुन्दर दिखने के लिए काफी ऐसी हदे पार कर देती है जिसके बारे में सोचना भी पाप के बराबर है वास्तु शास्तर के अनुसार किसी भी शादी शुदा महिला को एक दम सफाचट सफेद रंग की साड़ी या सूट कभी नहीं पहनना चाहिए इसके पीछे का कारण ये है कि सफेद रंग की साड़ी को पहनने से पती वर्ता धरम बिलकुल खतम हो जाता है और उनके रिष्टे में नकरात्म कुर्चा का आगमन हो जाता है क्योंकि ये लिबास विद्वा होने का है ऐसे में आप अपनी पती के मृत्यू का कारण बन सकती है इसलिए हो जाएं साफधान वहीं अगर आप सफेद रंग का वस्तर पहना चाहती है तो ऐसा पहने जिसमें कुछ और रंग भी जरूर हो लेकिन एकदम सफेद रंग का कपड़ा कभी न पहने नमबर दो इस साधुनिक दौर में महिलाएं सुंदर दिखने के लिए पैरों में सोने की पायल और बिच्छिया पहन लेती है जो कि शादिशुदा महिलाओं के लिए पूरी तरह से अशुब माना चाहता है पैरों में सोने से बनी हुई चीजों को पहनने से कुबेर महरास का अपमान होता है और जिसके कारण आपके परिवार से रिष्टे तूट सकते हैं और कई सारी परिशानियों का आगमन भी हो सकता है इसलिए सोने को पैर में कभी न पहने पैरों में सोना पहनने से पाप आपको बता दें ये तो सभी लोग जानते हैं कि हिंदू महिलाओं के लिए सिंदूर सुहाग की निशानी होती है इसे वे अपने पती की खुशी से जोड़ती है ऐसे में अगर जो महिला विवाहित होकर भी सिंदूर ना लगाए तो दुनिया का सबसे बड़ा पाप माना गय भले ही ना लगा हो लेकिन पीले धागे में काले मोती जरूर होने चाहिए ऐसा माना जाता है कि मंगल सूतर का पीला हिस्सा माता पारवती और काला हिस्सा भगवान शेव शास्तरों के अनुसार शादी होने के बावजूद भी जो महिला मंगल सूतर ना पहनती हूं तो सब से बड़ा पाप है ऐसे में आपके रिष्टे पर कलंक लग सकता है इसी लिए एक शादी शुदा महिला को मंगल सूत्र अवश्य पहनना चाहिए अगर आपके पास मंगल सूत्र नहीं है तो कम से कम गले में काला धागा तो पहन सकते हैं दोस्तों क्या आप जानते हैं कि अग सरूर देखेगा क्योंकि अब हम बताने वाले हैं कि ऐसी कौन सी चीज है जो सिंदूर की डिब्बी में रखनी चाहिए और जो वाके में ही बहुत शुब है धार्मिक मानता के अनुसार सिंदूर लगाने के कई नियम होते हैं जिनका पालन करना अन्यवारे होता है सिंदू सिंदूर लगाने के संदर्ब में जो भी नियम बनाए गए हैं सबी सुहागिन महिलाओं को इन नियमों का विधिपूर वक पालन करना चाहिए अन्यथा उनके जीवन में परिशानिया उत्पन होने लगती हैं जो महिलाओं सिंदूर के नियमों का पालन नहीं करती ऐसी महि महिलाओं को करना चाहिए नमबर एक सिंदूर का गिरना बहुत ही अपशगन माना जाता है इसलिए हमें हमेशा बच्चों से दूर रखना चाहिए अगर आप इसे ऐसी जगह पर रखेंगी तो बच्चे इसे हाथ लगाएंगे और ये गिर सकता है नमबर दो मांग भरने के ल लगाते समय उनके माथे पर गिर जाता है तो माथे और नाग पर सिंदूर गिरना तो बहुत शुब होता है तो इसका मतलब है कि आपका पती आप से बहुत प्यार करता है नमबर तीन सिंदूर को कभी भी किसी के सामने ना लगाएं जब आप सिंदूर को किसी के सामने लग तो आपके पती को नज़र लग सकती है और आपका प्यार कम होускता है नमबर चार अगर गलती से कभी आपसे सिंदूर नीचे गिड़ जाता है तो उसे इकठा करके नाली या सिंख में नाफे की सिंदूर को इकठा करके माथे से लगा कर किसी पेड़ के नीचे रख दें नमबर पांच अगर आप से सूखा सिंदूर सही तरीके से नहीं लगता है तो आप अपनी उंगली या माचिस की तीली को थोड़ा सा गिला करके सिंदूर में टच करके माथे पर लगा लें इससे सिंदूर ना ही फैलेगा और ना ही आपके चेहरे पर गिरेगा नमबर छे शादी शुदा महिलाओं को सदेव सिंदूर अपने पैसे से खरीद कर ही लगाना चाहिए किसी अन्य के पैसे से खरीदा गया सिंदूर लगाने से बचें लेकिन वहीं अगर किसी का दिया हुआ सिंदूर अगर कोई महिला लगाती है तो इससे बहुत बड़ा अनर्थ हो सकता है जिसकी आपने कभी अपेक्षा भी नहीं की होगी और साथ ही में धन वैभब की कमी और पती को किसी भी तरह से सफलता ना मिलना घर में कलेश कावातावरन रहना अनिवारे होता है नमबर साथ इसके साथ ही कभी भी महिला को बगैर नहाए मांग में सिंदूर नहीं लगाना चाहिए सबसे पहले महिला नहा ले और पूजा पाट कर ले उसके बाद ही अपने माथे पर सिंदूर लगाए सिंदूर लगाते समय सधेव आप अपने पती की लंबी आयू तथा उनकी सफलता के बारे में ही सोचें इससे उनका भाग्य और भी अधिक प्रबल एवं शक्तिशाली बनता है नमबर आट सुहागिन महिलाओं को उपहार में मिले सिंदूर का उपयोग करने से बचना चाहिए क्योंकि शास्तरों में उपहार में मिले सिंदूर का उपयोग करना अशुब है केवल अपने पती का दिया हुआ सिंदूर ही लगाएं जो कि शादी शुदा महिलाओं के लिए बहुत ही शुब है नमबर 9 घर में अगर किसी भी तरह कैसू तक है या आपको पीरियर्ज आ रहे हैं तो आप सिंदूर ना लगाएं क्योंकि ये सिंदूर का अपमान होता है इसके साथ ही मालक्ष्मी ऐसे घर में परवेश भी नहीं करती तो दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही मुझे उमीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी अगर हाँ तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं अगली वीडियो में आपका बहुत बहुत धन्यवाद